नमस्कार मैं प्रांशे राठोर और आप देख रहे हैं नेक्स्ट नाइन न्यूज बिहार की स्यासत देश की राजनीती में इस वक्त टॉक पर बनी होई है जस्तरहा से 40 लोग सभास सिटो को लेकर एंडिये खेमे में बटवारा किया गया है इस बटवारे के चलते कई ऐसे राजनीतिक दल हैं जो दरकिनार होते हुई नसराई हैं बात की जाए यहां पर राष्टे लोक जनशक्ती पार्टी की मुख्या पशुपती पारस को लेकर पिरिंस राज का एक अलग ही रुख नसरा रहा है अपने चाचा पशुपती पारस से अलग हटकर वहें बीजेपी के संपर्ग में है जिस तरहा से लोक जनशक्ती पार्टी के मुख्या चुराग पास्वान को दरकिनार कर दिया गया था और उस वक्त चुराग पास्वान बीजेपी के संपर्ग में आकर संघर्ष करते रहे और आज देखा जाए तो पास्वान अपने पिता की विरासत को बखो भी संभाल रहे है ऐसे में अब प्रिंस राज भी कही न कहीं साइड लाइन होते हुए नसर आ रहे हैं और प्रिंस राज कहीं न कहीं अपने भाई चुराग पास्वान से अब संपर्ग कर सकते हैं आपको बता दे यह बाते इस वज़े से कही जा रही हैं, सवाल इस वज़े से ओठ रहे हैं, कियास इस वज़े से लगते हुए नसर आ रही हैं, क्योंकि प्रिंस राजनेहाल ही में बीजेपी के प्रदेश प्रभारी विनोत तावडे से मुलाकात की है, रंगों के तेवहार होली के मौके पर वहें उनसे मिलने पहुँचे होली के शुब कामनाए दी सोशल मीडिया के जरीए इस जानकारी को साज़ा किया है और इस मुलाकात के बाद कयास अटकले ये तक तेज हो चुकी है कि विनोतावडे कहीं न कहीं एक बड़ी कोशिश एक बड़ी पहल कर सकते हैं चिराग पास्वान से वहें परिंसराज को लेकर बादशीत कर सकते हैं क्योंकि जिस तरह से सीटों का बटवारा हुआ है और इसमें देखा गया है कि समस्ति पूर सीट जहां से प्रिंस राज सांसद हैं वो सीट अब चुराग पासवान के पास है और दावी किये जा रहे हैं कि चुराग अपनी मा रीना पासवान को यहां से प्रत्याशी बना सकते हैं ऐसे मैं देखा जाए तो इस सीट के लिए अब जद्दो जहत प्रिंस राज करते हुए देखे जा रहे हैं अब देखना यही होगा क्या प्रिंस राज एक बड़ी कोशिश पड़ी पहल करते हुए नहीं क्योंकि कया सटकले यह तक तेज हो गई है कि बीजेपी अब प्रिंस प्रिंस राज के लिए चिराग पासवान को मनाने की कोशिश कर सकती है उन्हें टिकट दिलाने की कोशिश कर सकती है कि चिराग पासवान लोक जन शक्ती पार्टी के सिंबल पर प्रिंस राज को टिकट दे दे लेकिन पासवान यह पहले ही साफ कर चुके हैं कि जो बागी नेता हैं जो उनकी पार्टी से बागी होकर गए हैं उनके लिए कुछ भी नहीं है और वह पहले भी कह चुके कि समझोती कि तो कोई गुणजाइश ही नहीं है मैं पहले भी उसके लिए चिंतित था अब भी चिंतित हूँ लेकिन उसने जो फैसला लिया है वो खुद से लिया फिलाल इस खास रिपोर्ट में इतना ही बाकी की तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहें नेक्स्ट टू नाइन न्यूज